दोस्तों, जब किसी भी इंसान का जीवन साथी गुजर जाता है तो उसके बाद उसकी ज़िंदगी कटना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। जैसे कि कोई लड़की का अगर जीवन साथी गुजर जाता है तो वह विधवा हो जाती है और फिर उसके बाद बहुत सारे लोगों की और पूरे ज़माने की नज़रें उसके ऊपर टिक जाया करती हैं। इसी से संबंधित आज की यह घटना है। दोस्तों, एक विधवा महिला पांच बूढ़े प्रेमियों के साथ संबंध बनाती थी और फिर हुआ खूनी खेल और खूनी खेल में एक बुढ़े की हो जाती है मौत। आखिर ऐसा क्या हुआ था? इस घटना के पीछे की सच्चाई को जानने के लिए आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुरेश कुमार और तिरछी बात चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यह घटना है bihar के Barahabigha थाने के एक गांव की, जो कि एक छोटा सा ही गांव था। वहां की यह घटना है जहां पर एक पानी की टंकी होती है जो कि जंगलों में बनी हुई थी, जिस पानी की टंकी से सप्लाई गांव की तरफ जाती है और वह टंकी सुनसान जगह पर थी। उस टंकी के पास से जब लोग गुजर रहे थे तो वहां से बहुत बुरी दुर्गंध उठ रही थी और लोगों को कुछ दाल में काला लगता है। लोग पुलिस को बुलाते हैं और कहते हैं कि साहब, यहाँ से बहुत बुरी दुर्गंध आती है इस टंकी के अंदर से और इसके पानी से भी बहुत बुरी दुर्गंध आती है। पुलिस उस टंकी पर चढ़ती है और टंकी का जब ढक्कन उठाकर देखा जाता है तो टंकी के पानी में एक डेड बॉडी तैर रही थी जो एक बुजुर्ग आदमी की थी और उसके चेहरे को बुरी तरह से ईंट से कुचला हुआ था। पुलिस उस डेड बॉडी को नीचे उतार लेती है और फिर गांव वालों में शिनाख्त करवाती है कि आखिर यह डेड बॉडी किसकी है। तो दोस्तों, गांव के कुछ लोग रोते हुए उस डेड बॉडी के पास आते हैं और कहते हैं कि यह तो हमारा बाबा है, इसका नाम है तिरुपति, इसकी उम्र है सत्तर साल और यह कई दिनों से गायब है। हम सोच रहे थे कि कहीं घूमने के लिए निकल गए होंगे, क्योंकि यह ज़्यादातर घूमने के लिए जाते तो नहीं हैं, लेकिन हमने सोचा कि शायद ये घूमने के लिए निकल गए होंगे। और उन लोगों ने बताया कि हमारे बाबा ज़्यादातर यहाँ पर जो चाय की दुकान बनी हुई है इस पर चाय पीने के लिए आते थे। दरअसल दोस्तों, गांव के बाहर जंगल में एक पॉलिटेक्निकल कॉलेज होती है और उसकी बगल में एक चाय का खोखा होता है। वहाँ पर चाय बनाने वाली का नाम होता है मीनू देवी। मीनू देवी वहाँ पर चाय बनाया करती है और उसके पास ही वह बुढ़ा आया करता है। पुलिस मीनू देवी से पूछती है कि तुम्हें पता है उसके बारे में कि वह यहाँ पर आया था और उसके साथ क्या हुआ है? तो मीनू देवी बताती है कि वह यहाँ पर चाय पीने के लिए आता तो था, लेकिन उसके बाद मुझे पता नहीं वह कहाँ गया और अब वह यहाँ पर नहीं आता था। दोस्तों, पुलिस जो उस बुजुर्ग, जो क्या नाम होता है उसका, तिरुपति, उसके घर वालों से पूछती है कि इसका कोई फ़ोन नंबर या फिर फ़ोन हो, फ़ोन कहाँ है इसका? तो घर वाले कहते हैं इसका कीपैड वाला फ़ोन था और वह भी गायब है। दोस्तों, पुलिस घर वालों से नंबर मांगती है उसका, तिरुपति का, और उस नंबर को सर्विलांस पर लगा देती है। पुलिस को कोई भी क्लू नहीं मिलता है। दोस्तों, धीरे धीरे एक महीना गुजर जाता है और एक महीना गुजरने के बाद तिरुपति का जो फ़ोन होता है वह चालू हो जाता है, क्योंकि अभी वह स्विच ऑफ था। चालू जैसे ही होता है तो पुलिस उसकी लोकेशन जांचती है तो पुलिस को उस फोन की लोकेशन वहीं पर मिलती है, पॉलिटेक्निकल कॉलेज के पास जो चाय का खोखा था वहीं से उसकी लोकेशन बोल रही होती है। पुलिस तुरंत वहां पर पहुंच जाती है और पता चलता है कि वहां पर चाय बनाने वाली जो लड़की थी जो विधवा थी जिसका नाम मीनू देवी था, उसके पास ही उसका फोन था। पुलिस मीनू देवी को अरेस्ट कर लेती है, उससे पूछताछ करती है कि तुम्हारे पास यह फोन कैसे आया। तो मीनू देवी घबरा जाती है और कहती है कि मैंने कुछ नहीं किया, जो भी कुछ किया है चार बुढ़ों ने किया है। अब पुलिस मीनू देवी से सारी घटना विस्तार में पूछने लगती है कि आखिर हुआ क्या है, हमें बताओ। तो दोस्तों अब क्या होता है, मीनू देवी सारी घटना बताती है। मीनू देवी कहती है कि उसका पति कुछ दिन पहले मर चुका था, उसकी मृत्यु हो चुकी थी और फिलहाल वह विधवा थी, खर्चा चलाना मुश्किल हो चुका था। तो वह यहाँ पर पॉलिटेक्निकल कॉलेज के पास में एक चाय का खोखा लगाती है और यहाँ पर चाय बेचकर अपना गुजर बसर करने लगती है। तभी उसके पास चार बुजुर्ग आया करते हैं और उनमें से एक बुजुर्ग उसको प्रपोज कर देता है और कह देता है कि तुम्हारा भी पति नहीं है, तुम भी अकेली हो और मेरी भी पत्नी मर चुकी है, मैं भी अकेला हूँ, क्यों ना हम एक दूसरे के साथ प्रेम प्रसंग बनाएं। तो वह औरत मान जाती है और फिर उस बुजुर्ग के साथ प्रेम प्रसंग बनाने लगती है। फिर बाकी तीन बुढ़ों को पता चलता है तो वह भी उसको प्रपोज कर देते हैं और वह भी उसके साथ प्रेम प्रसंग बनाने लगते हैं और उसको पैसे दिया करते हैं खर्चे पानी के लिए। दोस्तों मीनू का जो टाइम था वो अच्छे से गुजर रहा था, बिल्कुल शांत समुद्र की तरह यह बातें चल रही थी, कोई दिक्कत नहीं थी। तभी एंट्री होती है इस कहानी में एक नए बुजुर्ग की, जिसका नाम तिरुपति होता है, जिसकी उम्र सत्तर साल होती है। उसको भी पता चल जाता है कि यह विधवा औरत इन चार बुढ़ों के साथ संबंध बनाती है और जो तिरुपति था उसकी भी पत्नी मर चुकी थी, तो वह सोचने लगता है क्यों ना मैं भी इसके साथ संबंध बनाऊं। वह जाकर उस औरत मीनू देवी से बातें करता है और उससे कहता है कि मैं भी बुजुर्ग हूं और मेरी भी पत्नी मर चुकी है, तो मेरे साथ भी प्रेम प्रसंग बनाओ। वह औरत पैसों की भूखी थी, वह उसके साथ भी प्रेम प्रसंग बनाने लगती है और तिरुपति उसको उन चार बुढ़ों से ज्यादा पैसे दिया करता था। अब क्या होता है, जो मीनू देवी होती है वह ज्यादातर तिरुपति को ही अपने घर ले जाया करती है। उन चार बुढ़ों से बातें करना उसने बंद कर दिया है। दोस्तों चार बुढ़े अब जलने लगते हैं और फिर चार बुढ़े मीनू से कहते हैं, चारों बुढ़े, कि तुम हमारे साथ रहना चाहती हो या फिर तिरुपति के साथ रहना चाहती हो, यह बात खुलकर बता दो। वह औरत अब उन चार बुढ़ों से कहती है कि मैं तो तुम्हारे साथ ही रहना चाहती हूँ, लेकिन वो ज़्यादा पैसे दे देता है और तुम जो चाहो वो करो। दोस्तों उसके बाद क्या होता है, वह चार बुढ़े मीनू से कहते हैं कि तुम तिरुपति को जंगलों में बुलाओगी, हम उससे बात करना चाहते हैं। तो मीनू देवी उस बुढ़े को, तिरुपति को जो सत्तर साल का है, उसको बुलाती है और फिर चार बुढ़े पहले और एक जो तिरुपति होता है वह और खुद मीनू देवी वहां पर बैठ जाते हैं और छह लोग आपस में बातचीत करने लगते हैं। चारों बुजुर्ग उस तिरुपति से कहते हैं कि तुम ऐसे संबंध नहीं बनाओगे और हमारा नंबर भी आने दो, लेकिन वह गुस्से में लाल हो जाता है तिरुपति, उनको गालियां देने लगता है। तभी एक बुढ़ा हाथ में ईंट उठाता है और तिरुपति के सर में दे मारता है। तिरुपति जमीन पर गिर जाता है और खून बहने लगता है। थोड़ी देर में सिसक सिसक कर मर जाता है। अब उनको उसकी डेड बॉडी को ठिकाने लगाने की चिंता होती है और सोचते हैं कि सारे गांव को पता लग जाएगा, हमारी बेइज्जती हो जाएगी। उसके बाद उसके चेहरे को वह बुरी तरह से ईंटों से कुचलकर बिगाड़ते हैं, जिससे कि कोई पहचान ना सके। और फिर रात के समय में उसकी डेड बॉडी को उठा करके गांव की टंकी में डाल देते हैं। उसके बाद दोस्तों कुछ दिनों के बाद उस टंकी में से बदबू उठती है, गांव के लोगों के घरों में वह पानी पहुंचता है तो, तो वह लोग परेशान हो जाते हैं और पुलिस को बुलाते हैं, सारा मामला खुल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर पुलिस उन सारे लोगों को अरेस्ट करके उनको जेल में डाल देती है और एक बुजुर्ग जो तिरुपति था, हवस के कारण उसने अपनी जान यहाँ पे गंवा दी होती है। तो दोस्तों आप क्या कहना चाहोगे इस घटना के बारे में? ऐसा मामला आज तक आपने कहीं सुना नहीं होगा। जो भी डीएसपी थी इस मामले की छानबीन कर रही थी, वह भी यह कहती है कि ऐसा मामला मैंने आज तक ज़िंदगी में कभी नहीं देखा। दोस्तों यहाँ पर इन, इसके पतन का कारण, तिरुपति के पतन का कारण क्या बना? हवस। तभी मैं कहता हूं बार बार कि हवस के चक्कर में बहुत सारे घर बर्बाद हुए हैं और आगे भी होंगे। अपने आप को संभाल कर रखें, अपने आप को सावधानी से रखें। हवस के मामले में निन्यानवे परसेंट लोग इसी तरह से मारे जाते हैं या फिर किसी और को मार देते हैं और अपनी ज़िंदगी जेल में गुजारते हैं। तो दोस्तों अगर आपकी किसी से नहीं बनती है तो उससे दूर रहें। पति की पत्नी से नहीं बनती है, पत्नी की पति से नहीं बनती है तो एक दूसरे को तलाक दे दें, किसी की जान ना ले और अपने जीवन को बर्बाद ना करें। तो आप जो भी कुछ कहना चाहते हैं अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और अगर आपको हमारे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो इनको शेयर जरूर कर दिया करें। हम आपके बहुत बहुत आभारी रहेंगे। अगला प्रोग्राम मैं जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें और हवस के चक्कर में कभी भी ना पड़ें, ना किसी को हवस के चक्कर में डालें। जय हिंद, जय भारत।